पूरे लेबनान के जनता जल रही है लेकिन इसके बावजूद हिजबुल्ला हथियार डालने को तयार नहीं है और अब हिजबुल्ला अपने तरकष से ऐसे ऐसे हथियार निकाल रहा है जिनका इस्तमाल उसने अभी तक नहीं किया था यहां तक कि हिजबुल्ला के ड्रोन, रॉकेट और मिसाइले अब इस्राइल के और ज्यादा भीतर तक हमला कर रही है इसका जीता जाकता सबूत 19 अक्टूबर 2024 को नेतन्याहू के घर पर हुआ ड्रोन हमला है और यहीं वज़़ा है कि अब हिजबुल्ला ने कह दिया है कि वो इस्राइल के सामने एक इंच तक नहीं जुकेगा हलंकि इस्राइली फौज भी हिजबुल्ला की कमर तोड़ने में लगी हुई है लेकिन आईडियेफ के तमाम हमलों के बावजूद हिजबुल्ला आईडियेफ के उपर दनादन हमले करने में लगा है और अब इसी कड़ी में हिजबुला ने इसराइल को एक बड़ा जटका दे दिया है। दरसल हिजबुला ने लेबनान के जिपचिट कजबे में IDF के हरमस 450 ड्रोन को धेर कर दिया। हिजबुला के मताबिक 25 अक्टूबर 2023 को शाम करीब 5 पचकर 40 मिनट पर इस ड्रोन को निशाना बनाया गया। हिजबुला के मताबिक इसराइल के एक और हरमस 450 ड्रोन पर जमीन से हवा में वार करने वाली मिसाइल से हमला किया गया। ये ड्रोन लेबनान के अलक इकलिम इलाके में उड़ रहा था। हालांकि हिजबुला के हमलों के वज़ह से इस ड्रोन को पीछे हटना पड़ा। आपको बता दे कि 15 अक्टूबर 2024 से हिजबुला इसराइल के चार हरमस वेरियन के ड्रोन गिरा चुका है। इसमें एडवांस हरमस 900 ड्रोन भी है और इस अटैक के अलावा हिजबुला ने IDF के उपर लेबनान के भीतर और बाहर दर्जनों हमले किये। इन अमलों में इसराइल के दो रिजर्व सैनिक मारे गए हैं जबकि कई सैनिक घायल हुए। और इसको लेकर सफद के जिव मेडिकल सैन्टर का कहना है कि उसने 22 अक्टूबर को अकेले 14 घायल सैनिकों को भरती किया है। वहीं दूसरी तरफ इजबुला का ये भी कहना है कि उसने लेबनान बॉर्डर के पास IDF के 6 मेर कावा टैंक को कोड़ा दिया। इन में से 5 टैंकों पर एंटी टैंक गाइडिड मिसायल से हमला किया गया था। इन में से एक टैंक रब, अल, थलातिन गाउं के बॉर्डर के पास नष्ट किया गया। जबके एक दूसरा टैंक इसी इलाके और अल तईयबे के बीच में हिजगुला के हमले के वजह से तबाह हो गया। हिश्बुला का कहना है कि बाकी टैंकों को ओडी सियाह, अल तैयेबे और मिजगाव अम के बाहरी अलाकों में निशाना बनाया गया। हिजबुला ने दावा किया कि आईडियाफ के लेबनान पर जमीली हमना करने के बाद उसने आईडियाफ के कुल 26 मेर कावा टैंक को कोड़ा दिया है और इन हमलों के दर हिजबुला ने उतरी इसराइल के तटवर्ती इलाके में भी ड्रोन्स का एक जथा फायर किया और इस हमले के वज़ा से मैनिजशे और नेतन्या सेटलमेंट के उत्तर पूर्वे इलाकों में हवाई हमलों के साइरन बज़े गौर करने वाली बात यह है कि पूरा ही इलाका लेबनान बॉर्डर से करीब 86 किलोमीटर की दूरी पर है हिजबुला का ये भी कहना है कि कबजे वाले फिलीसीन के कई जिलो में ये ड्रोन करीब 40 मिनट तक मन राते रहें क्योंकि इसके बाद मैंने शाब रिगेड हेटकौर्टर्स पर एक ड्रोन जाकर फट गया क्योंकि IDF के जेट्स और हेलिकॉप्टर इन ड्रोन्स को इंटरसेप्ट ही नहीं कर पाए